दोस्तो मैं हूँ डॉक्टर मुशरफ हुसेन और आज इस वीडियो में जो हमने टोपिक कवर किया है वो है पेन अब्डोमेन कि कैसे आप पेट दर्द के अधार पे उसकी location के अधार पे उसकी site के अधार पे ये पता लगा सकते हैं कि आपको कौन सी बिमारी हो सकती है तो मैं इसको थोड़ा और आपको simple करने की कोशिश करूँगा सरल भाशा में ये समझाने की कोशिश करूँगा कि अगर आपको पेट के किसी इससे में दर्द होता है तो कैसे आप पता लगाएंगे कि आपको कौन सी बिमारी है और इसकी severity क्या हो सकती है तो आपको ये समझने के लिए जो abdomen है उसका थोड़ा सा एक basic anatomy समझना पड़ेगा abdomen को actually nine regions में बाटा जाता है जो आप इस image में देख पा रहे होंगे तो इस तरीके से दो line उपर से नीचे खीच के और दो line तिरची खीच के पुरे abdomen को 9 हिस्सों में divide कर दिया जाता है और उसके अधार पे इसको नाम दिये जाते हैं कौन से organ किस हिस्से में आते हैं उसी के एदार पे आप यह पता लगा सकते हैं कि यहां पे किस organ की बिमारी है तो for example अगर हम शुरुआत करते हैं जो यह right side का जो सबसे उपर का हिस्सा है इसको right hypochondric region के नाम से जाना जाता है राइट hypochondric में liver होता है, gallbladder होता है, तोड़ा सा colon का इससा भी आता है बट मेली जो आपे liver और gallbladder की pathology वाली बिमारिया होती है तो अगर इस हिस्से में आपको कभी बहुत तेज दर्द होता है, तो यह मान के चलें कि आपके gallbladder में या तो stone है, या तो सूजन है, या liver की कोई दूसरी विमारी है उसके बाद जो बीच वाला हिस्सा है सबसे उपर का, इसको epigastric region के नाम से जाना जाता है epigastric region में liver का भी कुछ हिस्सा आता है, यहाँ पे stomach होता है, और उसके अलावा pancreas भी इसके पीछे की तरफ होता है और कुछ जो आत का पहला हिस्सा होता है, डूडिनम वो भी आता है, अगर आपको gastritis है, या डूडिनल अलसर्स है, या gastric अलसर्स है, तो यहाँ पे आपको दर्द होगा कुछ cases में heart attack का दर्द भी epigastric region में होता है, बहुत सारे मरीजों में उसके बाद हम जब थोड़ा left side move करते हैं, तो यह कहलता है left hypochondric region, left hypochondric region में mainly spleen होगा, और जो colon है, जो descending colon है, उसका इससा आता है, और कुछ जो left kidney है, उसका भी थोड़ा सा इससा इसमें आता है, मगर mainly यहाँ पे जो pathology होगी, यहाँ जो दर्द होता है, या तो आपका spleen का size बढ़ गया है, या colon से related कोई बीमारी है, तो left hypochondric region में आपको दर्द महसूस होता है, या kidney के उपरी हिस्से में कोई pathology है, तब यहाँ पे आपको pain के लक्षन आ सकते हैं, उससे नीचे की तरफ हम आते हैं, तो जो mid वाला हिस्सा है, इसको कहा जाता है umbilical region, इसके पीछे पूरे का पूरा small intestine पड़े होते हैं, छोटी आत, डूटनम का कुछ हिस्सा इसके अंदर आता है, अगर आत के अंदर कोई pathology होती है, आत में बंद लग जाए, आतों के अंदर सूजन हो, या कोई किसी तरह का umbilical region में हरनिया हो, तब यहाँ पे इस तरह के दर्द हो सकते हैं, और अगर यह बहुत acute और severe pain है, तो generally, intestinal obstruction या आत के बंद लगने में यहाँ पे दर्द की शुरुआत होती है, उसके बाद जो left side का reason है, उसको हम left number region कहते हैं, यहाँ पे आपका kidney होता है, left side वाला kidney, और यहाँ पे जो colon है, उसका इससा नीचे की तरफ जाता है, descending colon का, तो अगर colon की कोई pathology है, आपको colitis है, left kidney में stone है, यूरेटर में left side में stone है, तो इस region में generally दर्द होता है, similarly, अगर राइट side की kidney की pathology है, राइट यूरेटर की pathology है, और वहाँ पे ascending colon का दो कुछ हिस्सा होता है, तो वहाँ पे अगर दर्द होगा, तो राइट kidney है, सा है, इसको हम राइट इलियक region या राइट इलियक फोसा के नाम से जानते हैं, इसके अंदर appendix होता है, जो आपका colon है, ascending colon का जो हिस्सा है, वो भी आता है, बट यहाँ पे mainly जो pathology होती है, वो appendix से related होती है, appendicitis का दर्द इसी region में होता है, और बहुत तेज होता है, कई ब appendix की position होती है, उसके हिसाब से, but maximum cases में जो दर्द अगर राइट इलियक फोसा में है, तो यह मान के चला जाता है, कि यहाँ पे appendix का दर्द है, appendicitis का दर्द है, तो female में जो fellow queen tube है, वो इस region में आती है, और यहाँ पे ectopic pregnancy का दर्द भी होता है, वो भी बहुत severe pain होता है, औ इसको हम hypogastric region या pelvic region के नाम से भी जानते हैं, तो जो यहाँ पे एक तो urinary bladder होगा, और तो के अंदर uterus होगा, तो यहाँ पे pelvic inflammatory disease के जो लक्षन होता है, या आपके urinary bladder के अंदर अगर कोई stone है, या वहाँ पे pathology है, ऐसे statis है, उस तरह के जो लक्षन है, वो आते हैं, और अ gynecological problems होती हैं, वो हिस्से में अक्सर दर्द करती हैं, जो उनको हम pelvic inflammatory disease के नाम से जानते हैं, जो left side का हिस्सा बच जाता है, उसको left iliac fossa के नाम से जानते हैं, इसके अंदर colon का निचला हिस्सा होता है, और यह colon का जो हिस्सा है, यह move करता है, जो hypogastric region है, उसके अंदर भी जाके, तो अगर किसी को politis है, या sigmoid colon में कोई problem है, तो फिर यहाँ पे उस तरह के लक्षन होंगे, या दर्द होगा, तो यह बहुत ही brief में कुछ मैंने आपको लक्षन के अधार पर यह बताने की कोशिश किये, कि अगर आपको पेट के किसी हिस्से में, किसी region में दर्द ह होता है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको किस हिस्से की pathology है, कौन सी बिमारी हो सकती है, एक बात ध्यान रखें कि acute abdomen या acute pain एक emergency condition होती है, जब भी बहुत तेज पेट दर्द हो, तो इसको ignore ना करें, हलके में ना लें, बहुत जल्दी doctor से दिखाए, so that ultrasound करके या क जो बिमारियां हैं, वो बहुत ही खतरनाक होती हैं, और कई बार इस से life भी चा सकती है, तो इसको समय रहते डाइगनूस करें, और इसका समय रहते इलाज कराएं, तो मुझे अमीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आपके लिए informative रहा होगा, अगर आपकी व notifications मेरे वीडियो के मिलते रहें, ताने बात